केला है या बनाना है, इसकी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस जैसे सोयल है, क्लाइमेट है, या कुछ इससे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं छोटे छोटे उनको, और साथ में जो स्पेशल कल्चर प्रैक्टिसेस की जाती हैं उन चीज़ों को अपने इसमें कवर करेंगे। जो पार्ट सेकंड होगा उसके अंदर अपने इसके प्लांट प्रोटेक्शन मेजर्स जैसे कोई फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, कोई डिजीज़ है, इंसेक्ट पेस्ट है, उसको अपने कवर करेंगे। तो let's start this topic. Banana जो इसके अन्य नाम है, एडम्स फिग है, इसको कहा जाता है एडम्स फिग भी कह देते हैं, ट्री ऑफ विजडम कह देते हैं, ट्री ऑफ पैराडाइज कह देते हैं, कल्पतरु बोल देते हैं, एप्पल ऑफ पैराडाइज भी बोल देते हैं, ए प्लांट ऑफ वर्चुअल, ठीक है, मतलब पवित्र पौधे के रूप में जाना जाता है इसे। बनाना जिसका जो बॉटनिकल नेम है मुसा पैराडिसिका, ठीक है, बॉटनिकल नेम जो एडिबल बनाना है उसका उसका मूसा पैराडिसिका है, पर इसकी दो और वाइल्ड स्पीसीज हैं जिनसे इसका विकास हुआ है। एक तो है एक्यूमिनाटा, मूसा एक्यूमिनाटा, एक है बेलविसियाना, ठीक है। फैमिली जो केले की है बनाने बनाना की मूसेसी है। क्रोमोसोम नंबर 22, 33, 44, मतलब इसमें तीनों टाइप के क्रोमोसोम नंबर डिप्लोइड, ट्राइप्लोइड और टेट्राप्लोइड पाए जाते हैं। जो इसकी मोस्टली कल्टीवार्स हैं, जहाँ ज़्यादातर किस्में हैं इसकी, वो थर्टी थ्री क्रोमोसोम नंबर वाली यानी कि टेट्राप्लोइड हैं, सॉरी ट्राइप्लोइड हैं, ठीक है। ओरिजिन इसका साउथ ईस्ट एशिया, ठीक है, इंडो बर्मा इंडो चाइना जो रीजन है साउथ ईस्ट एशिया के अंदर आ जाता है। कई कई बार बर्मा इंडो चाइना रीजन भी लिखा हुआ मिल जाता है कि ओरिजिन क्या है, ठीक है, याद रखना साउथ ईस्ट एशिया। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इनफ्लोरेसेंस टाइप, जो इसका पुष्पक्रम का प्रकार होता है जैसे पिक्चर में दिखाई दे रहा है, स्पेडिक्स होता है, ठीक है, इनफ्लोरेसेंस जो इसका वो स्पेडिक्स कहलाता है। फ्रूट टाइप बेरी होता है, इसका जो फल का प्रकार है वो बेरी। पोलिनेशन बर्ड से होता है इसमें, मतलब पक्षी इसके पोलिनेशन में सहायक होते हैं, पोलिनेशन की प्रोसेस करवाते हैं। जैसे किसी में हनी बीज होती हैं, किसी में जैसे आम में पढ़ा था अपने हाउस फ्लाइज थी, ठीक है, इसमें बर्ड से होता है, पक्षियों से होता है। इसीलिए जो इस प्रोसेस को, जो पक्षी पोलिनेशन की प्रोसेस करते हैं, इसको ऑर्थिनोफिलस कहा जाता है, ठीक है, ornithophilous. Edible part of banana starchy parenchyma, इसमें जो खाने वाला भाग होता है, जिस भाग को अपने खाते हैं वो स्टार्ची पेरेन्काइमा होता है, मेसोकार्प और एंडोकार्प मिला हुआ भाग होता है दोनों, ठीक है। अरोमा इन बनाना, बनाना की जो स्पेशल फ्लेवर होती है, जहाँ उसका जो खुशबू होती है, कच्चे केले के अंदर जो खुशबू आती है वो हेक्सानॉल के कारण आती है, और जो पकने के बाद आती है वो यूजेनॉल के कारण होती है। और जो कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा पक जाता है, जहाँ सॉफ्ट हो जाता है, पड़ा पड़ा ओवर राइप हो जाता है, वो आइसोपेंटानॉल के कारण आती है, ठीक है, बहुत ही तीखी स्मेल होती है जो, वो आइसोपेंटानॉल के कारण होती है।
फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन, जो केले के अंदर फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन होता है सितंबर से अप्रैल तक, यानी कि इंडक्शन ऑफ फ्लावर बड्स, फूल वाली कलियों का बनना, जहाँ उनका ये कह लो कि जब दूसरी कलियों से मिक्स फ्लावर बड से या दूसरी वेजिटेटिव ग्रोथ वाली जो होती हैं, जहाँ टहनियाँ बनती हैं जिनसे उनसे जो अलग होती हैं, वो सितंबर से अप्रैल में बनती हैं। प्रोटोगाइनी फाउंड इन बनाना, केले के अंदर प्रोटोगाइनिस कंडीशन पाई जाती है। एक तो होती है प्रोटेंड्री, एक होती है प्रोटोगाइनी। याद रखना, कई बार डेफिनेशन पूछ लेता है। प्रोटोगाइनी मतलब गाइनोसियम पहले मैच्योर हो जाता है, ठीक है, एंड्रोसियम की तुलना में, और प्रोटेंड्री कंडीशन के अंदर एंड्रोसियम पहले मैच्योर होता है, गाइनोसियम बाद में मैच्योर होता है, ठीक है। गाइनोसियम मतलब जो फीमेल पार्ट है, जहाँ फीमेल जैसे स्टिग्मा है, जहाँ उसका ओवेरी है, ठीक है, ओव्यूल है, ये चीज़ प्रोटेंड्री प्रोटोगाइनिस के अंदर पहले मैच्योर होते हैं एंड्रोसियम की तुलना में, ठीक है। जहाँ कह लो कि फीमेल पार्ट पहले मैच्योर हो जाता है बनाना के अंदर। बनाना इज क्लाइमेट्रिक फ्रूट, केला है वो एक क्लाइमेट्रिक फ्रूट है। अगर एक अपने देसी सी भाषा में कहें तो जो फल तोड़ के पकाए जाते हैं, केला ऐसा फल है, ठीक है। और वैसे इसकी जो रेस्पायरेशन रेट होती है तोड़ने के बाद बढ़ती है, एकदम से शार्प हो जाती है, ठीक है, इसीलिए इसको क्लाइमेट्रिक फ्रूट कहा जाता है। Vegetative parthenocarpy found in banana, vegetative parthenocarpy केले के अंदर पाई जाती है। पार्थेनोकार्पी होती है कि विदाउट पोलिनेशन के ओव्यूल का बनना, ठीक है, जहाँ बीजों का तैयार होना। पर वेजिटेटिव के अंदर क्या होता है कि इसमें जो पोलिनेशन वाली प्रोसेस एब्सेंट रहती है, पोलिनेशन नहीं होता, फर्टिलाइजेशन भी नहीं होता, और जो फल बनता है वो विदाउट सीड बनता है, ठीक है। केले के अंदर ज़्यादातर आपने देखी होंगी, ज़्यादातर किस्में जो भी आप खाते हो एडिबल है, उसके अंदर बीज नहीं होता अंदर। अगर वो बीज हो तो बहुत ही अजीब लगे, है ना। तो वेजिटेटिव पार्थेनोकार्पी इस चीज़ को कंट्रोल करती है। Most of banana cultivars are triploid in nature. जैसे मैंने पहले भी कहा था कि ज़्यादातर कल्टीवार्स हैं जो इसकी ट्राईप्लोइड हैं, तैंतीस क्रोमोसोम नंबर वाली, ठीक है। Genetic classification is given by Simod and Shepherd. जो बनाना का जीनोमिक क्लासिफिकेशन है, जेनेटिक क्लासिफिकेशन है, वो सिमोड और शेफर्ड ने दिया था, ठीक है। याद रखना, कई बार जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है तब पूछा जाता है। बनाना इज कैल्सीफ्यूज क्रॉप, ठीक है। ये कह लो कि जो केला है इसको एक तरीके से कह लो कि जो एसिटिक सोयल में उगाया जाता है, इसको बेसिक कह लो जहाँ एल्केलाइन सोयल के अंदर इसको सूटेबल नहीं होता, उस मिट्टी में इसको उगाया नहीं जा सकता, ठीक है। तो कैल्सीफ्यूज मतलब जो जिसमें एसिडिक सॉइल के अंदर इसको कल्टीवेट करना, ठीक है, कैल्सीफ्यूज क्रॉप है ये। क्लोरीफिक वैल्यू 67 से 137 पर 100 ग्राम होती है इसकी क्लोरीफिक वैल्यू, मतलब ये इतनी एनर्जी देता है, ठीक है। राइप बनाना कंटेन 27% शुगर, जो पका हुआ केला होता है उसके अंदर 27% शुगर पाया जाता है। In Monthan variety of banana only glucose sugar is found. जो मोन्थन वैरायटी है, जैसे ऊपर पिक्चर में भी दिखाई दे रही होगी, मोन्थन वैरायटी के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म है वो ग्लूकोज रूप में पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। ज़्यादातर जो किस्में होती हैं स्टार्च से वो कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट होती हैं तो फ्रुक्टोज के अंदर मिलता है ज़्यादातर के अंदर, ठीक है। इसमें ग्लूकोज, सीधा ग्लूकोज में मिलता है आपको जो उसका कार्बोहाइड्रेट है वो, ठीक है। इसमें ग्लूकोज पाया जाता है, उसका फॉर्म फ्रुक्टोज, ग्लूकोज, ये कार्बोहाइड्रेट के टाइप है तो ग्लूकोज रूप में पाया जाता है। इसके अलावा Musa acuminata is the source of today's edible banana. जो मूसा एक्यूमिनाटा है, जो अभी खाने वाला केला है, उसका सोर्स है, मतलब उसका मदर है ये, इसी से आज की जो किस्में डेवलप हुई हैं। Banana is rich source of dietary potassium. केले केले के अंदर पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि नर्वस इम्पल्सेस, नर्वस इम्पल्सेस मतलब जो सेल्स होती हैं, नर्वस नर्वस सेल होती हैं या न्यूरॉन होते हैं, वो ये कह लो कि कम्युनिकेशन वाला जो प्रोसेस होता है इसको इम्पल्स कहते हैं, मतलब एक से दूसरी कोशिका तक जो न्यूज़ पहुंचाते हैं वो, ठीक है। तो इसके थ्रू पोटेशियम उसमें सहायक होता है। इसके अलावा गुड सोर्स ऑफ एनर्जी, और एनर्जी का भी अच्छा स्रोत है, ठीक है। मतलब नर्वस सिस्टम में भी अच्छा है, सहायक है कि भाई उसमें जो क्रियाएं होती हैं तंत्रिका तंत्र की, कि भाई कोई संदेश एक जगह से दूसरी जगह पे करना होता है, जहाँ कॉन्वोकेशन होता है एक दो के अंदर, ठीक है, तो उस चीज़ के अंदर ये सहायक होता है। India share in the world production of banana 31.6%, जो पूरे विश्व के अंदर केले का प्रोडक्शन के अंदर भारत का करता है 31.6% करता है, जो सबसे ज़्यादा है, ठीक है, याद रखना। मैक्सिमम एरिया तमिलनाडु के अंदर है, यानी कि सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल के अंदर खेती जहाँ की जाती है तमिलनाडु में, और जबकि प्रोडक्शन है महाराष्ट्र का ज़्यादा है, ठीक है, यानी कि प्रोडक्टिविटी महाराष्ट्र की ज़्यादा है और प्रोडक्शन भी महाराष्ट्र का ज़्यादा है और एरिया तमिलनाडु का ज़्यादा है। India is largest producer of banana, world का 23% प्रोड्यूस, मतलब जो विश्व का लगभग 23% किसी किसी किताब में मिल जाएगा, वैसे 31.6% जो केला है वो इंडिया प्रोड्यूस करता है। In Tamil Nadu banana is specially grown for leaf production.
तमिलनाडु के अंदर केले को लीफ प्रोडक्शन के लिए उगाया जाता है, पत्ती के लिए, पत्तियों के लिए उगाया जाता है। मतलब उसकी पत्तियों को लोग वहाँ के जो थाली के रूप में यूज़ करते हैं या फिर और कई किसी यूज़ में लिया जाता है पत्तियों को, मतलब उसके फलों के लिए नहीं, पत्तियों के लिए उगाते हैं तमिलनाडु के अंदर। Banana is staple food of South Africa. Staple food मतलब ये कह लो कि एक ऐसा फूड जैसे अपने कह लें कि भाई आलू अगर खाते हैं, आलू भी कई देशों का स्टेपल फूड है वैसे तो आ, मतलब इससे सारे न्यूट्रिएंट फुलफिल हो जाते हैं। आप इसको खा के पूरा दिन या काफ़ी दिनों तक ज़िंदा रह सकते हो, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ऐसा है स्टेपल फूड, ठीक है। तो स्टेपल फूड है, मतलब वहाँ पे इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Cultivars having large area in India, जो इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा उगाई जाने वाली किस्में हैं, पूवन, मोन्थन, करुप्रावली, ठीक है, ये किस्में इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा कल्टीवेटेड या सबसे ज़्यादा एरिया के अंदर उगाई जाती हैं। इसके अलावा एक ए, कई बार डेफिनेशन आती है plantain. plantain क्या है? plantain में रेफर टू कुकिंग बनाना, ठीक है, और banana cultivars in the genus of Musa, their fruits are generally used in cooking. Plantain को कहा जा सकता है कि वो जो पका के खाया जाने वाला केला है, केले की किस्में हैं, ठीक है, क्योंकि केले की ज़्यादातर किस्में जो हैं वो तो सीधी फ्रेश एडिबल हैं, जैसे केला अपने बाज़ार में आता है, पर कुछ किस्में इसकी ऐसी भी हैं जिनके अंदर स्टार्च बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और उनको कच्ची को ही काट के सब्जी बना के खाया जाता है, तो वो किस्में plantain कहलाती हैं। वो बनाना नहीं, वो plantain कहलाती हैं, ठीक है। होती केले की ही किस्में हैं पर उनको plantain कहा जाता है, ठीक है, उनके लिए एक स्पेशल टर्म है, तो याद रखना। तो plantain क्या होता है? जो पका के खाया जाने वाला या कुकिंग बनाना होता है उसको plantain कहते हैं, ठीक है। इसमें कई बार डिफरेंस भी पूछते हैं, वो आगे मैं चलो बताऊंगा कि होता है क्या बनाना और plantain के अंदर डिफरेंस क्या है। तो एक और डेफिनेशन आती है बनाना रिपब्लिक, ये पुराने पेपरों में तो आपको मिल जाएगी कि पूछी हुई है। बनाना रिपब्लिक क्या है? Banana republic describes a politically unstable countries with an economy depends upon the exportation of bananas. ये कह लो कि कुछ ऐसे राजनीतिक जो तरीके से अस्थिर कह लो कि एकदम से स्थिर नहीं है, वहाँ पे पार्टियाँ चेंज होती रहती हैं, बहुत ही छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं, वहाँ की जो पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था है वो केले के एक्सपोर्ट करने के ऊपर डिपेंड करती है। मतलब उनमें और कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं है कि वो काम वहाँ पे कर सकें, ठीक है। वहाँ की जनता क्या करती है, वो केले की कल्टीवेशन करती है और ज़्यादातर एरिया वहाँ पे, मतलब छोटी छोटी कंट्री हैं, वहाँ पूरा का पूरा एरिया कल्टीवेशन बनाना की की जाती है और उसको बाद में विदेशों में भेजा जाता है, जिससे वहाँ की अर्थव्यवस्था चलती है, ठीक है। तो बनाना रिपब्लिक उन क्षेत्रों देशों को कहा जाता है बनाना रिपब्लिक, ठीक है, अन पॉलिटिकली अनस्टेबल कंट्रीज हैं, जो इकोनॉमिकली, जिनकी इकोनॉमी डिपेंड करती है बनाना की एक्सपोर्ट के अंदर। इससे कुछ ऐसे और भी देश हैं जिनके अंदर कोई मिनरल की एक्सपोर्ट किया जाता है, किसी के अंदर कोई और फल एक्सपोर्ट किया जाता है। तो जो बनाना के ऊपर डिपेंड करता है वो बनाना रिपब्लिक, ठीक है। उसके बाद difference between banana and plantain. Banana और plantain के अंदर डिफरेंस क्या होता है, क्वेश्चन आता है कई बार चार नंबर के अंदर। तो banana consume as fresh fruit, पहला तो एक सिंपल सिंपल सा है, फ्रेश फ्रूट के रूप में यूज किया जा सकता है। कंज्यूम आफ्टर कुकिंग, मतलब जो plantain है उसको पकाने के बाद ही खाया जा सकता है। दूसरा डिफरेंस है less starch and more sugar. जो बनाना है इसमें स्टार्च कम होता है, ठीक है, और शुगर ज़्यादा होता है, यानी कि ये मीठा होता है, कहने का मतलब, ठीक है। और plantain मोर स्टार्ची होता है और लेस शुगर होता है, इसमें शुगर कम होता है और स्टार्च ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। जो बनाना है इसकी जो पील होती है या छिलका होता है, ऊपर वाला केला छीलते हो ऊपर वाला छिलका रहता है वो पतला होता है, थिन होता है, जबकि जो plantain है इसमें थिक होता है, ये मोटा छिलके वाला होता है एज कंपेयर टू बनाना, ठीक है। स्मॉल देन plantain, जो ये जो होता है plantain से थोड़ा छोटा होता है साइज में, ठीक है, और plantain थोड़ी ज़्यादा लंबे होते हैं इसके फल और थोड़े हार्ड भी होते हैं, इसमें थोड़े सॉफ्ट रहते हैं बनाना के, जबकि इसमें थोड़े हार्ड रहते हैं, टफर रहते हैं, ठीक है। नीचे पिक्चर भी है दोनों की, आप डिफरेंस देख सकते हो। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंस पॉइंट्स के अंदर, Gros Michel variety of banana is susceptible to Panama wilt. जो पनामा विल्ट एक डिजीज़ है, ठीक है, इसकी बनाना की, उसमें से ससेप्टिबल है, उसमें ये ज़्यादातर होती है। और बसराई है वो इम्यून है, मतलब प्रतिरोधी किस्म है एक तरीके से। और Poovan is resistant to this disease, और पूवन में भी ये बीमारी नहीं होती, ठीक है। Finger tip disease is serious in H D P. Finger tip disease है वो ज़्यादातर हाई डेंसिटी प्लांटिंग के अंदर बहुत ही सीरियस है। फिंगर टिप भी इसकी डिजीज़ अपने डिजीज़ वाले पार्ट में इनको कवर करेंगे, जैसे पनामा विल्ट है, ये चीज़ें सारी की सारी उसमें अपने कवर करेंगे कि कैसी होती है, क्या होता है। तो finger tip disease serious in high density planting के अंदर फिंगर टिप डिजीज सब सबसे ज़्यादा होती है। Bunchy top is also called as cabbage top. Bunchy top को कैबेज टॉप भी कह देते हैं, ठीक है। तो फिंगर टिप जो है, पहले मैंने हाई डेंसिटी प्लांटिंग तुम तुम समझ ही गए होगे, हाई डेंसिटी प्लांटिंग बहुत ही कम दूरी पे प्लांटिंग करना, जो उसकी रिकमेंडेड दूरी है उससे कम दूरी पे उनको प्लांट करना, बहुत ही ज़्यादा संख्या में एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर ज़्यादा पौधे लगाना, जितनी उसकी रिकमेंडेड हो जाए उससे ज़्यादा लगाना, ठीक है। Bunchy top of banana was first observed in 1891 in Fiji. Bunchy top है जो बनाना की, वो सबसे पहले अठारह सौ इक्यानवे में फिजी के अंदर सबसे पहले देखी गई थी इस बीमारी को, बंची टॉप को, ठीक है। Male flower of banana is resistant to Panama wilt disease but susceptible to bunchy top disease. Male flower होते हैं जो केले के, वो पनामा विल्ट से रेजिस्टेंट होते हैं, परंतु बंची टॉप डिजीज से ससेप्टिबल होते हैं। मतलब पनामा विल्ट नहीं होती उसमें, पर बंची टॉप डिजीज उसमें होती है मेल फ्लावर के अंदर। चलो आगे इसमें मेल फ्लावर के बारे में बताऊंगा होता क्या कैसे है। All A A A clone are susceptible to Sigatoka leaf spot. जो जितने भी केले के ट्रिपल ए क्लोन्स हैं, ठीक है, वो ससेप्टिबल हैं सिगाटोका लीफ स्पॉट से, उसमें होता है। For virus screening in banana cultivars ELISA test is followed. Banana की स्क्रीनिंग के लिए, यानी कि बना, बनाना के अंदर सॉरी वायरस की स्क्रीनिंग के लिए जो वायरस इसमें पाया जाता है उसकी स्क्रीनिंग करना कि भाई उसमें पता करना कि इसमें है या नहीं, इसमें वायरस इफेक्टेड है या नहीं, तो इसमें एलिसा टेस्ट किया जाता है केले के अंदर। इसके अलावा एक और है tetrazolium test for bunchy top virus detection, और जबकि बंची टॉप वायरस के लिए टेट्राजोलियम टेस्ट भी किया जाता है। In 1913 Sigatoka leaf spot disease firstly observe. जो सिगाटोका लीफ स्पॉट है इसको सबसे पहले 1913 के अंदर देखा गया था, ऑब्जर्व किया गया था, ठीक है। इसके अलावा cut pieces of rhizome called bits और peppers also used for propagation. आपको पिक्चर में भी शो हो रहा होगा, जैसे ये ऊपर ऊपर बिट्स हैं, दूसरे नंबर पे पीपर्स, ठीक है, फिर जो इसकी तीसरी सकर्स ये वाली चीज़, ठीक है, मतलब बिट्स थोड़े टुकड़े छोटे छोटे राइजोम के जो अभी जर्मिनेट नहीं हुए होते या अंकुरित नहीं हुए होते थोड़े से, और थोड़े पीपर्स होते हैं उसका थोड़ा सा मॉडिफाइड स्टेज, इसके बाद वाली स्टेज जब वो थोड़े से जर्मिनेट हो चुके होते हैं, थोड़ी सी अपनी स्टेम या उसका तना निकलना स्टार्ट हो चुका होता है, और सकर्स होते हैं जब वो पूरी तरह से बाहर आ चुके होते हैं, ठीक है। Weight of sword suckers is 750 gram, 750 gram मतलब 750 ग्राम स्वॉर्ड सकर का वेट होना चाहिए, एक आइडियल वेट है जब अपने उसको प्रोपोगेशन में यूज़ करते हैं, ठीक है। ये इसलिए मैंने डाला है क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव टाइप कंपटीशन एग्जाम के अंदर, इस, इसलिए, ठीक है। In Gujarat and Maharashtra furrow method and in Tamil Nadu trench method of planting is followed.
जो गुजरात के अंदर फ्रो मेथड, फ्रो मेथड मतलब उसमें बीच में एक चौड़ी, ये कह लो कि जो पौधे लगाए जाते हैं वो एक मेड़ के ऊपर लगाए जाते हैं और बीच में खाली रहती है, एक नाली रहती है, ठीक है। और ट्रेंच मेथड के अंदर जो ट्रेंच मेथड है इसमें क्या करते हैं कि एक प्लेन जगह पे पौधे लगाए जाते हैं और बीच में एक नाली बना देते हैं, पतली सी नाली बना देते हैं कि अगर बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो पानी उस नाली के थ्रू बाहर निकल जाता है, ठीक है। वैसे दोनों मेथड ही सेम सेम है, थोड़ा ही अंतर है, कोई खास अंतर नहीं है। इसमें तो बस प्लांटिंग की ही मेड पे जाती है, इसमें प्लेन जगह पे करके उसमें से ट्रेंच बनाई जाती है। Trench method is specially followed in wetland system of cultivation. Trench method है वो ज़्यादातर जहाँ पे वेटलैंड है, जहाँ कह लो कि बहुत ज़्यादा नमी रहती है, जहाँ नमी बहुत ज़्यादा पानी है, ठीक है, वहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है। Suitable clones for irrigated areas, जो क्लोन है इसके बनाना के इरिगेटेड क्षेत्रों के लिए वो होते हैं ए ए बी, ए ए ए, ठीक है, ये क्लोन इरिगेटेड एरियाज के अंदर उगाए जाते हैं। Suitable clone for rainfed areas, बरसात के ऊपर जो आधारित खेती करते हैं जिन क्षेत्रों में, वहाँ पे ए बी बी यूज़ किए जाते हैं, यानी कि मोन्थन, कंथाली, कुनन, ये किस्में वहाँ पे कल्टीवेट होती हैं। For getting maximum yield a minimum of ten to twelve leaves are required on plant. एक बहुत ही अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए पौधे के ऊपर लगभग दस से बारह पत्तियाँ होनी चाहिए। केला देखा हुआ है पौधा, उसके ऊपर लगभग दस से बारह पत्ते होने चाहिए, तो ही आप उसकी अच्छी उपज प्राप्त कर सकते हो। Banana is moisture loving plant, banana moisture loving plant होता है, मतलब इसको पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। Strong wind is harmful for successful banana production. जो आंधियाँ होती हैं, जहाँ कह लो कि बहुत तेज़ तेज़ हवा चलती है, वो इसकी कल्टीवेशन के लिए उत्तम नहीं रहती, क्योंकि इसका जो सीडोस्टेम होता है, आभासी तना कह लो, वो कच्चा होता है एक तरीके से, जैसे ही आंधी आती है जो टूट जाता है, ठीक है, इसलिए ज़्यादा आंधी वाली जगहों पे इनकी कल्टीवेशन नहीं की जाती। Hybridization work central banana research station Athurai के अंदर इसका हाइब्रिडाइजेशन का वर्क है, जो संकर किस्में बनाने का जो वर्क है वो सी बी आर एस के अंदर स्टार्ट है, central banana research station Athurai Tamil Nadu के अंदर, ठीक है। Banana improvement work started in 1949 at Tamil Nadu. और जो बनाना के अंदर इम्प्रूवमेंट वर्क था, मतलब इसकी नई नई किस्में तैयार करना, वो 1949 के अंदर तमिलनाडु के अंदर सबसे पहले स्टार्ट किया गया था। इसके बाद banana seedless seedlessness is controlled by two four D twenty five P P M. Banana के अंदर जो सीडलेसनेस है, जहाँ कह लो कि पार्थेनोकार्पी को कंट्रोल किया जाता है, वो टू फोर डी के पच्चीस पी पी एम के गोल से आप कर सकते हो, मतलब उसमें बीज नहीं बनेंगे अगर आप टू फोर डी का पच्चीस पी पी एम का स्प्रे कर देते हो तो। Salt water treatment reduce duration of banana fruits. जो साल्ट वाटर ट्रीटमेंट होता है जो केले की, अ, केले को पकाना चाहते हो तो कई बार क्या करते हैं कि केले को, अ, नमक वाले पानी से ट्रीट कर देते हैं, जिससे कि केले की बहुत जल्दी पक जाता है, पर वो उसको ख़राब भी कर देता है, ठीक है। इसके अलावा इसका छिड़काव भी किया जा सकता है केले के ऊपर, वो जल्दी पक जाता है। Artificial ripening is done with chemical calcium carbide. Artificial जो राइपनिंग की जाती है, केले को पकाया जाता है आर्टिफिशियल तरीके से, वो कैल्शियम कार्बाइड के कारण, जहाँ कैल्शियम कार्बाइड एक केमिकल है, ठीक है, ज़्यादातर जो वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग करते हैं ना, उनके पास मिल जाता है ये चीज़, वो उसको यूज़ करते हैं, तो उससे पकाया जाता है कैल्शियम कार्बाइड से। वैसे शायद तक ये इंडिया के अंदर बैन है। For increasing bunch weight spray with K H two P O four at fruit developing stage. Bunch का वेट, यानी कि बंच क्या होता है कि पूरा का पूरा गुच्छा, उसके वेट को बढ़ाने के लिए उस पर, अ, K H two P O four का फ्रूट डेवलपिंग, अ, स्टेज होती है, जब फ्रू-, फ्रूट अपना बढ़ रहा होता है उस समय इस पर स्प्रे करते हैं तो बंच का वेट बढ़ जाता है। K H two P O four को मोनोपोटेशियम फॉस्फेट भी बोल देते हैं, कभी-कभी इसका एक और नाम भी है पोटेशियम डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट, ठीक है, इसको दोनों नाम से जाना जाता है। For long distance transportation harvesting is done at 75 to 80% maturity. अगर अपने को बहुत ही लंबी दूरी पर इसको ट्रांसपोर्ट करना है तो इसकी लगभग 75 से 80% की मैच्योरिटी पर ही इसको तोड़ लिया जाता है, 100% मैच्योरिटी पर नहीं तोड़ते, ठीक है, मतलब पहले ही तोड़ लिया जाता है अगर लंबी दूरी तक इसको बहुत दूर तक लेके जाना है तो। For delay ripening in banana skin coating with Waxsol is helpful. 12% Wax emulsion जो है, वैक्स होती है मोम की, अगर उसके ऊपर कोटिंग कर दी जाए तो राइपनिंग जो होती है, पकाव होता है, बहुत ही स्लो हो जाता है। बहुत से फलों के अंदर वैसे वैक्सोल या वैक्स इमल्शन का यूज़ किया जाता है वैक्सिंग के लिए, ठीक है, फलों के ऊपर एक वैक्स की कोट लगा देते हैं जिससे वो जल्दी पकते नहीं हैं, तो इसमें भी डिले होता है। इसके अलावा एक है इवेल्यूशन ऑफ बनानास। इवेल्यूशन मतलब इसकी जो कल्टीवार्स डेवलप हुई, विकसित हुई, या कैसे उसका विकास हुआ, जो अभी प्रेजेंट में किस्में हैं उनका, ठीक है। तो, अ, इसको समझने के लिए आप ये थोड़ा सा देखो कि जो सबसे पहला इसका पेरेंट है एक्यूमिनाटा, मुसा एक्यूमिनाटा, ये डबल ए वाला वाइल्ड है, ठीक है, इसका जीनोम ए ए है, ठीक है। तो इससे इवेल्यूशन हुआ, इसका विकास हुआ और इससे पार्थेनोकार्पिक और स्टेरिलिटी डेवलप हुई, जिससे, जिसको कि एडिबल डिप्लॉइड के रूप में ये विकसित हो गया, मतलब इसी में इवेल्यूशन हुआ, विकसित विकास हुआ और ये डिप्लॉइड हो गया। इसके बाद इसी से ट्राइप्लॉइड ठीक है, इसी से ये कह लो कि इसका और एक्यूमिनाटा का फिर से एक कह लो कि क्रॉस हुआ, जो कि एक ट्राइप्लोइड किस्म के रूप में डेवलप हुआ, ट्राइप्लोइड बना। ठीक है, इसके अलावा ये भी कह सकते हो कि एडिबल बनाना को आगे पॉलीप्लोइडी और हाइब्रिडाइजेशन के वर्क के अंदर यूज़ किया गया, उससे नई किस्में तैयार की गई। ठीक है, क्योंकि जो इसकी जो ट्राइप्लोइड थी इसको एडिबल ट्राइप्लोइड्स, जैसे मैंने कहा कि ट्राइप्लोइड के अंदर कन्वर्ट हुआ तो एडिबल ट्राइप्लोइड बन गया खाने वाला। ठीक है, एक्यूमिनाटा है जो वाइल्ड है, ये इसमें बीज बनते हैं, ये खाने लायक नहीं है। ठीक है, वैसे तो इसमें पार्थेनोकार्पी आप डेवलप कर सकते हो, पर ये खाने लायक नहीं होता, इसमें बीज बनते हैं। तो इसके बाद इससे पहले ही एडिबल डिप्लॉइड तैयार हुआ, जो कि एक खाने लायक था, जिसमें पार्थेनोकार्पी और स्टेरिलिटी के कारण वो प-, अ, अ, खाने लायक रह गया, उसमें बीज नहीं बने उससे। और इन दोनों का क्रॉस हुआ, एक्यूमिनाटा और, अ, एडिबल जो डिप्लॉइड है, इन दोनों का क्रॉस हो गया, एक ट्राइप्लोइड का निर्माण हुआ, यानी कि जिसको एडिबल ट्राइप्लोइड, जिसको ट्रिपल ए के नाम से जाना गया, ट्रिपल ए वाला इसका जीनोम होता है। फिर इसका क्रॉस हुआ पॉलीप्लोइडी और हाइब्रिडाइजेशन के अंदर, मतलब इसका क्रॉस करवा के और इससे और एडिबल डिप्लोइड दोनों को क्रॉस करवा के कुछ किस्में तैयार हुई। ठीक है, जैसे ए बी डिप्लोइड भी हुई, कुछ ट्राइप्लोइड भी हुई, कुछ टेट्राप्लोइड भी हुई। पर इसमें भी कुछ और भी आपको मैं बताता हूँ। इसमें एक और जो बी वाला स्टेन्स है, ये बीन वाला बी वाला स्टेन वाइल्ड बेल्विसियाना से आया, जो मैंने कहा था कि दो पेरेंट है उनके क्रॉस हैं, जो भी अभी, अ, मौजूदा पैराडिसी का है वो वाइल्ड बेल्विसियाना बी बी। ठीक है, इसका स्ट्रेन, अ, इसको भी हाइब्रिडाइजेशन के अंदर यूज़ किया गया, पॉलीप्लोइड हाइब्रिडाइजेशन। इससे A B, A A B, A B B, मतलब इनको आगे से आगे फ्लो के अंदर यूज़ करते गए। इसके अलावा एक्यूमिनाटा को आज भी कई किस्में तैयार करने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसमें बहुत से ऐसे गुण हैं जिनको यूज़ कर, आज भी यूज़ करते हैं ब्रीडिंग के अंदर, बनाना ब्रीडिंग के अंदर यूज़ करते हैं। एडिबल ट्राई टेट्राप्लोइड बनाने के अंदर भी इसी का यूज़ किया गया। वैसे तो एडिबल इसी से भी बन जाते हैं, इससे भी टेट्राप्लोइड किस्में तैयार की गई हैं, पर इससे भी तैयार होती हैं एडिबल बनाना की, और जो एडिबल डिप्लोइड है इनसे ब्रीडिंग के अंदर यूज़ किया जाता है। मतलब जितनी भी स्पीसीज हैं उनको कहीं से भी कोई भी स्ट्रेन है उसको यूज़ किया जाता है ब्रीडिंग के अंदर एक नया तैयार करने के लिए। पर याद रखना जो एक्यूमिनाटा है ये वाइल्ड है, डबल ए वाला, फिर इससे एडिबल में ये एवोल्यूशन हुआ, फिर इसके बाद ट्राइप्लोइड किस्मों का विकास हुआ वाइल्ड और जो एडिबल इन दोनों का क्रॉस करा के, फिर उसके बाद जो एडिबल ट्राइप्लोइड थी इनको आगे पॉलीप्लोइड और हाइब्रिडाइजेशन से इसके अंदर जो एडिबल डिप्लोइड है या फिर कोई वाइल्ड वेल्विसियाना है, इन तीनों का क्रॉस करा के कुछ किस्मों का विकास हुआ। इसके अलावा कुछ किस्में, अ, आपकी जो है एडिबल डाइप्लोइड और एक एक्यूमिनाटा इनसे तैयार की गई। मतलब एक वैसे तो ये ज़्यादातर पूछा नहीं जाता, पर आप इस पिक्चर से इस चीज़ को आराम से समझ सकते हो कि हुआ क्या था, कैसे इसका विकास हुआ, कैसे इवोल्यूशन हुआ। ठीक है, अपने इतना ज़्यादा ब्रीडिंग वाला आता नहीं है क्वेश्चन, अपने तो सिंपल क्वेश्चन आता है कि किससे इसे पेरेंट का निर्माण, या इसके पेरेंट कौन कौन से हैं जो अभी रिसेंटली खाया जाता है केला उसके। तो नेक्स्ट है वैरायटीज़। ड्वार्फ कैवेंडिश, ये ट्रिपल ए ग्रुप की है, ठीक है। इसमें दो किस्में आ जाती हैं, एक तो बसराई, ये leading commercial cultivar contributing 58% of the total production. Basrai सबसे ज़्यादा उगाई जाने वाली किस्म है और लगभग 58% अपना कंट्रीब्यूशन करती है, सबसे ज़्यादा मतलब इसी का है। इसके अलावा गंदेवी सिलेक्शन, इसको हनुमान नाम से भी जानते हैं, ये बसराई से निकली हुई एक किस्म है, ठीक है। इसके अलावा रोबोस्टा जो ट्रिपल ए ग्रुप है, एक और अलग ग्रुप है, इसमें Bombay green, Harisal, Harisal semi tall sport of dwarf Cavendish, dwarf Cavendish का सेमी टॉल स्पोर्ट है, मतलब उसी में से निकली हुई सेमी टॉल, ज़्यादा लंबी नहीं, मीडियम साइज की होती है। Highly susceptible to सिंगा Sigatoka leaf spot, resistant to Panama wilt. Sigatoka leaf spot तो इसमें हो जाता है, पर ये पनामा विल्ट से रेजिस्टेंट है, इसमें नहीं होता। इसके अलावा ग्रांड नैन, इसमें भी ट्रिपल ए वाला है, ये टाल म्यूटेंट है, लंबी किस्म है और ड्वार्फ कैवेंडिश से निकली हुई है। इट रिक्वायर प्रोपिंग, प्रोपिंग मतलब होता है, चलो आगे वाली आगे आई जाएगी ये प्रोसेस, प्रोपिंग वैसे सहारा देना होता है। पुवन, पुवन ए ए बी ग्रुप की है, इसमें रस्थाली, अमृतपानी, मोन्टमैन, मोर्टमैन, सॉरी मोर्टमैन किस्में आ जाती हैं। Susceptible to fruit cracking, fruit cracking मतलब फल फटते हैं इसके, होता है इसमें। स्टेबल फॉर टेबल बनाना, जो केले का टेबल रूप में सीधा फ्रेश खाने के लिए अच्छा रहता है। Tolerant to biotic abiotic stress, और जो बायोटिक, ठीक है, और एबायोटिक स्ट्रेस हैं जैसे एनवायरमेंटल हैं, ये इनसे ये टॉलरेंट है। इसके अलावा Poovan Mysore A A B group का है। यंग फ्रूट है, pink pigmentation of vertical side of midrib, जो इसकी मिडरिब होती है केले की, वहाँ पे पिंक कलर के आपको डॉट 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 दिखाई देंगे इस वैरायटी के अंदर। इसके अलावा नंद्रन है, ये ए ए बी ग्रुप की है। फ्रेंच plantain है, मतलब एक इसमें जो किस्म आती है नेंद्रन की, फ्रेंच plantain, plantain की एक किस्म है, जो मैंने पहले भी बताया था, केला अलग है, plantain अलग है, तो फ्रेंच plantain इसकी एक किस्म है। इसके अलावा Rajeli popular cooking variety in Kerala, मतलब एक दो किस्में हैं, फ्रेंच plantain और राजेली इसकी, जो कुकिंग के लिए काफ़ी अच्छी या मशहूर किस्में हैं केरल के अंदर। गुड फॉर चिप्स मेकिंग, और चिप बनाने, चिप्स बनाने के लिए भी ये अच्छी किस्म है।
हिल बनाना ए ए बी, इसमें आ जाती हैं Virupakshi, Sirumalai, Laden, suitable for jam making. याद रखना केले से जैम बनता है, इसके लिए हिल बनाना इसकी जो किस्म अच्छी है। इससे पहले वाली जो किस्म थी वो चिप्स बनाने के लिए सुटेबल थी। ऐसे कई बार क्वेश्चन आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है वहाँ पूछे जाते हैं, ठीक है। जैम बनाने के लिए हिल बनाना अच्छी रहती है। Growing in hilly areas and fruit have unique aroma and flavour. Jam बनाने के लिए अच्छी होती है और एक बहुत ही स्पेशल खुशबू और टेस्ट होता है एज इस किस्म का, और हिली पहाड़ी क्षेत्रों में इसकी कल्टीवेशन की जाती है। इसके अलावा लाल बेलची ट्रिपल ए वाले ग्रुप की है। फ्रूट हैव रेड स्किन, जो इसके लाल बेलची के अंदर फ्रूट होते हैं लाल रंग के होते हैं, जैसे येलो हो जाते हैं ये रेड हो जाते हैं। मोन्थन A B B suitable for culinary purpose, culinary मतलब सब्जी बनाने के लिए इस ये भी मोन्थन भी यूज होती है। नए पुवन ए बी मतलब ये डिप्लॉइड किस्म है, सारी ट्राइप्लॉइड थी, ठीक है, ये डिप्लॉइड है। सफ़ेद बेलची इसमें डिप्लॉइड वैरायटी है। Horizontal bunch orientation is fetch double price than other cultivars. नए पुवन एक ये कह लो कि बहुत ही महंगी किस्म है जिसके अंदर जो बंच का ओरिएंटेशन होता है, मतलब वो गुच्छा निकलता है पुष्प वाला, आ, इसका कह लो कि फलों वाला, वो हॉरिजेंटल निकलता है। ज़्यादातर के अंदर क्या होता है कि वो नीचे की तरफ जाता है, जियोट्रिप्ज्म के कारण नीचे की तरफ जो गुच्छा होता है इसका लगता है केले के अंदर, वो नीचे की तरफ झुक जाता है, पर इसमें हॉरिजेंटल रहता है, वो एक ब्रांच की तरह निकलता है ऐसे है, ठीक है, बाद में तो झुक जाता है सॉरी, पर निकलता ऐसे है, इसकी ओरिएंटेशन ऐसा है। पे कुनन ए बी बी, करू परावली, कंथाली, ये इसकी इसी इसके पे कुनन से निकली हुई हैं, सॉरी पे कुनन का एक ग्रुप के अंदर आती हैं, करू करू कर्पूरावली और कंथाली, सुटेबल फॉर इन्फेंट, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, ठीक है। पे कुनन इन्फेंट जो होते हैं, बेबी होते हैं, बच्चे होते हैं छोटे, उनके फूड बनाने के लिए ये अच्छी किस्म है। इसके अलावा जूस बनाने के लिए भी अच्छी है, वाइन बनाने के लिए भी अच्छी है, और पॉपुलर इन मार्जिनल सॉइल, जो मार्जिनल कह लो कि बेकार मिट्टी होती है वहाँ पे खेती करने के लिए सुटेबल किस्म है। इसके अलावा कुछ किस्में और हैं, लेडी फिंगर, ये भी डिप्लॉयड है, डिप्लॉयड वैरायटी है। इसके अलावा अमृत सागर, दूध सागर, चाकैया, मनोहर, ये किस्में हैं। इसके अलावा पूवन और नए Poovan are preferred in multi storey system. Multi storey होता है जो ये किस्में हैं मल्टी स्टोरी सिस्टम, जिसमें कि अलग अलग कनोपी के पौधों को एक साथ उगाया जाता है। मतलब कुछ किस्में जो होती हैं, जैसे आप मान लो कि कोकोनट के ऑर्चार्ड के अंदर, नारियल के ऑर्चार्ड के अंदर इस किस्म को उगाया जाए, ठीक है, तो कोकोनट पूरी एरिया को कवर कर लेता है ऊपर से, पर इसमें गैप बहुत ज़्यादा होता है अंदर, तो उस खाली गैप के अंदर एक ऐसी किस्म उगाई जाए जो कि बीच वाली जगह को कवर कर ले, फिर उसके नीचे भी एक ऐसी फसल उगाई जाए वो जो जिसको कि छाया चाहिए, बिल्कुल छाया चाहिए, ठीक है, तीन स्टोरी हो जाती है इसमें कि जैसे इसमें नीचे अदरक उगा लिया जाए, ऊपर बनाना आ गया, फिर उसके ऊपर कोकोनट की स्टोरी आ गई, जैसे multi storey building, same process. ठीक है, तो हाइब्रिड हाइब्रिड्स इसमें F H I A one जिसको गोल्ड फिंगर, ये कुछ एक टेट्राप्लोइड किस्म है, ए ए ए बी ग्रुप की है, बिलोंग टू पोम ग्रुप, और पोम ग्रुप में आती है Fruits के अंदर। Resistant to wilt and sigatoka leaf spot, sigatoka leaf spot और विल्ट दोनों, पनामा विल्ट दोनों से रेजिस्टेंट किस्म है। इसके अलावा बोल्ड लेस अलर्ट फोर्ट, ये फोर ए वाली किस्म है, सिंथेटिक हाइब्रिड है ये। और ग्रोस मिशेल और पिंगास पिसान ग्लीन जो है उन दोनों का क्रॉस है। ठीक है, इसके अलावा क्लू टेट्रोड ये ए ए बी बी ग्रुप की है, नेचुरल टेट्राप्लोइड है। ठीक है, इसमें मतलब कि इनको क्रॉस कराया नहीं गया था, ये अपने आप ही डेवलप हुई थी। सी ओ वन है, केला लादेन इंटू मुसा वेलविसियाना इंटू काडेल काडाली, मतलब तीन स्पीस, तीन अलग अलग वैरायटीज़ को क्रॉस करके बनाई हुई है को वन। उसके बाद है climate, tropical warm and humid climate, मतलब ट्रॉपिकल कंडीशन केले को चाहिए, ट्रॉपिकल प्लांट है और गर्म होनी चाहिए और ज़्यादा आर्द्रता होनी चाहिए वातावरण में, इसकी खेती के लिए उत्तम रहती है। It can grow ten to forty degree Celsius temperature and average twenty eight degree Celsius, मतलब इसको खेती जो है केले की दस से लेकर चालीस डिग्री सेल्सियस तक की जा सकती है, परंतु जो इसके लिए बेस्ट टेम्परेचर है वो अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस है। It is damaged by frost, ये पाले से डैमेज हो जाता है, मतलब इसके लिए पाला इसकी खेती के लिए उत्तम नहीं है, पाला नहीं पड़ना चाहिए। पर कुछ किस्में हैं जैसे वाला है, मोन्थन है, कसडिया है, ये किस्में पाला सहन कर सकती हैं। Soil deep well drain friable loamy soil with adequate organic matter, इसकी खेती के लिए गहरी अच्छी जल निकास वाली आ, कह लो कि लोमी सोयल, फ्राइबल मतलब उसमें छिद्र वाली लोमी सोयल इसकी खेती के लिए उत्तम रहती है, जिसमें ऑर्गेनिक मैटर जो कार्बनिक पदार्थ है बहुत ज़्यादा मात्रा में हो, खेती के लिए जहाँ पर्याप्त मात्रा में हो काफ़ी अच्छी रहती है। Crop can be taken in slightly alkaline soil such reduce wilt disease. वैसे तो ये एक कैल्सीफ्यूज क्रॉप है जिसकी खेती ज़्यादातर एसिडिक सोइल में की जाती है, परंतु इसके लिए हल्की सी अगर सेलाइन एल्केलाइन मिट्टी ले ली जाए तो जो विल्ट डिजीज़ है उसका इंसिडेंस कम हो जाता है, वो कम होती है।
Propagation, commonly propagated by vegetative means, suckers, rhizomes and pipettes इसकी कल्टीवेशन के लिए उत्तम रहते हैं, ठीक है। और suckers they are two types. Suckers होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो स्वॉर्ड सकर्स, दूसरे होते हैं वाटर सकर्स। पिक्चर में भी आपको दिखाई दे रहे होंगे वाटर सकर्स पहले, फिर स्वॉर्ड सकर्स। तो स्वॉर्ड सकर्स क्या होते हैं? Having narrow slender leaf blade up to a certain height, then after the successive laminate become increasingly broader in outline. The sword suckers are vigorous, produce bigger and heavier bunch in 11 months. ये कह लो कि जो इसके पत्ते निकलते हैं बहुत ही ब्लेड्स यानी कि पत्तियां निकलती हैं वो पतली निकलती हैं, पतले पतले लेमिनेट के साथ निकलती हैं। और बाद में जब ये प्रोड्यूस होते हैं, जहाँ कह लो कि इसके नीचे वाला जो होता है सकर्स का जड़ वाला क्षेत्र, वो काफ़ी हैवी होता है। और ये वाले जो जल्दी फलन में आ जाते हैं, जल्दी फल देना स्टार्ट कर देते हैं ऐसे सकर्स, ठीक है, बड़े होते हैं साइज़ में भी और जल्दी फलन में आ जाते हैं, ग्रोथ भी जल्दी करते हैं। वाटर सकर्स क्या होते हैं? Water suckers produce broader leaves at the very early stage. जब उनकी इनिशियल स्टेज होती है पौधे से वो निकलते हैं, उसी टाइम वो चौड़ी पत्तियां निकालना स्टार्ट कर देते हैं। और लगभग बंच प्रोडक्शन के अंदर लगभग मतलब जो प्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं लगभग पंद्रह महीने बाद स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो स्वॉर्ड सकर्स को ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है प्लांटिंग के लिए आगे जब नेक्स्ट प्लांटिंग करनी होती है, क्योंकि ये जल्दी फलन में आते हैं, लगभग ग्यारह महीने बाद ही फल देना स्टार्ट कर देते हैं और ये ज़्यादा बड़ा बंच प्रोड्यूस करते हैं as compare to water sprouts, sorry water suckers, ठीक है। इसके बाद है प्लांटिंग। प्लांटिंग के अंदर selection of planting material. Selection कैसे करते हैं? The sucker should be vigorously growing, मतलब जो स्वॉर्ड सकर्स है उनको विगरसली ग्रोथ कर रहा होता है उसको चुना जाता है। 80 टू 120 सेंटीमीटर हाइट का हो और 1 टू 2 के जी का वेट हो और सो इन वेट, मतलब इतना या इससे ज़्यादा वेट हो। The sucker should have narrow leaves swords like, जो पत्तियां हैं वो पतली हों और तलवार की तरह दिखाई देती हों। The base of sucker should be thick and tapering toward the top, मतलब जो आ, इसका बेस होता है वो मोटा हो और नीचे से दबा हुआ हो, जैसे आ, कह दो कि नीचे से काट दो एकदम से प्लेन कटा हुआ हो, ऐसे नहीं कि थोड़ा टेपरी हो, ठीक है। Sucker should be free from any disease and pest, जो सकर हो वो किसी भी बीमारी से या किसी इंसेक्ट से ग्रसित नहीं होना चाहिए, फ्री होना चाहिए।
Next, method and time of planting. Pits are dug sixty cubic centimetre, जो इसमें खड्डे खोदे जाते हैं लगभग साठ क्यूबिक सेंटीमीटर, मतलब साठ इंटू साठ इंटू साठ, साठ चौड़े साठ लंबे और साठ सेंटीमीटर ही गहरे खड्डे खोदे जाते हैं। The pits are filled with mixture of top soil and farm yard manure और कंपोस्ट। लगभग फिफ्टी फिफ्टी के रेशियो में आधी मिट्टी और आधी मैन्योर, फार्म यार्ड मैन्योर को मिला के खड्डों को भर दिया जाता है। इसमें जो प्लांटिंग सिस्टम्स हैं या प्लांटिंग मेथड हैं वो लोकेलिटी और रेन के ऊपर डिपेंड करते हैं कि कौन से क्षेत्र में कौन सा यूज़ किया जाएगा। जैसे मैंने पहले ही बताया था, महाराष्ट्र और इनमें फुरो मेथड यूज़ होता है और ट्रेंच मेथड दूसरे क्षेत्रों में यूज़ होता है, ठीक है। तो इसमें जनरली जो फुरो मेथड है, ट्रेंच मेथड है, प्लांटिंग के यूज़ होते हैं। इसके अलावा एक पिट मेथड भी यूज़ होता है, ठीक है। खड्डे खोद के सीधे ही प्लांटिंग कर देते हैं और अलग से उसमें ड्रिप सिस्टम जोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो in the areas of heavy and continuous rain planting of banana should be done after monsoon. जहाँ पे बहुत ज़्यादा बरसात होती है, लगातार बरसात होती रहती है, उन क्षेत्रों में जो प्लांटिंग की जाती है वो मानसून के बाद की जाती है। जैसे ही मानसून ख़त्म होता है उसके बाद करते हैं, सितंबर अक्टूबर के अंदर, ठीक है। और जिन क्षेत्रों में ज़्यादा बरसात नहीं होती वहाँ पे मानसून के अंदर इसकी प्लांटिंग करते हैं जून जुलाई के अंदर। जैसे बिगनिंग हुई साउथ वेस्ट मानसून की, उसी टाइम इसमें प्लांटिंग करते हैं। In hillies hills planting is done in April. जो हिली क्षेत्र, हिली एरियाज़ हैं, यानी कि पहाड़ी क्षेत्र हैं, वहाँ पे अप्रैल के अंदर प्लांटिंग करते हैं। Distance of planting, dwarf varieties हैं, उनके लिए जो स्पेसिंग रखी जाती है प्लांट टू प्लांट और रो टू रो, जहाँ row to row into plant to plant, ठीक है, इस हिसाब से आर इंटू पी के हिसाब से दी हुई है सारी। ड्वार्फ वैरायटीज़ में 1.2 इंटू 1.2 मीटर, कुछ किस्मों में 1.8 इंटू 1.8 मीटर, कुछ किस्मों में 2.0 इंटू 2.0 मीटर की दूरी पे प्लांटिंग करते हैं। टॉल और सेमी टॉल जो लंबी हैं या मध्यम लंबाई की किस्में हैं उनके अंदर 2.4 इंटू 1.8, ठीक है, 2.4 row to row, plant to plant 1.8 metre, और जहाँ फिर 2.4 इंटू 2.4 या 2.4 इंटू 3, 2.5 इंटू 2.5 मीटर, ठीक है। ये स्पेसिंग है, अलग अलग किस्म के लिए अलग अलग यूज़ की जाती है। फिर उसके बाद manure and fertilizers. Fertilizers are applied by six month after planting to induce quick growth and produce more leaves with large area. मतलब फर्टिलाइज़र जो दिए जाते हैं लगभग सिक्स मंथ बाद अप्लाई किए जाते हैं प्लांटिंग के, जिससे कि क्विक ग्रोथ हो सके, ठीक है, और पत्तियां ज़्यादा से ज़्यादा पत्तियां बन सके और ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कवर हो सके। जो इसमें फर्टिलाइज़र दिए जाते हैं एन पी के, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश, 180, नब्बे एक सौ अस्सी ग्राम पर प्लांट, और साथ में दस से पंद्रह किलो गोबर की खाद पर प्लांट, ठीक है, एक सौ अस्सी नब्बे एक सौ अस्सी ग्राम पर प्लांट, एक पौधे के हिसाब से इसने डोज दी है। ऐसे नहीं कि सारे पौधों की मैंने एक साथ ऐसे छिड़काव छिड़काव नहीं करना, वो हर पौधे को अलग अलग दिया जाता है, एक सौ अस्सी नब्बे एक सौ अस्सी के अनुपात के अंदर, और दस से पंद्रह किलो साथ में गोबर की खाद जहाँ कंपोस्ट दी जाती है। Irrigation banana is a moisture loving plant, in other words the water requirement of banana crop is very high. जो केला है इसकी मॉइस्चर लविंग प्लांट होता है और इसकी जो पानी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। Irrigation is done just after planting, ठीक है, अगर बरसात नहीं हुई और अगर पानी की ज़रूरत है पौधे को, जैसे ही प्लांटिंग कर दी वैसे भी पानी देना है, अगर बरसात हो रही है तो तो कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर बरसात नहीं हो रही तो उसी टाइम सिंचाई करनी चाहिए प्लांटिंग के। Banana require irrigation throughout the year except during heavy rains. बहुत ज़्यादा बरसात हो रही है उस जगह उस टाइम को छोड़कर, नहीं तो साल भर इसको पानी की आवश्यकता होती है। Drip irrigation can reduce the quantity of water. Drip irrigation ज़्यादातर इसमें बहुत ही सूटेबल प्रोसेस है। अगर किस जिन जगह क्षेत्रों में इरिगेटेड क्षेत्र हैं जहाँ पे सिंचाई करते हैं वहाँ पे, क्योंकि एक तो ये पानी के बचाता है, कम पानी यूज़ होता है, इसके अलावा उपज को बढ़ाता है, increase yield and decrease number of days to harvest. इसके अलावा जो नंबर ऑफ डेज हैं, मतलब फल जल्दी परिपक्वता में आ जाता है, डिक्रीज कर देता है हार्वेस्ट से लेके हार्वेस्ट वाले दिनों को, ठीक है। इसके अलावा इंक्रीज द लीफ प्रोडक्शन, इसके अलावा जो पत्तियों का लीफ प्रोडक्शन है उस चीज़ को भी बढ़ाता है, ज़्यादा से ज़्यादा पौधा पत्तियां प्रोड्यूस करता है। ड्रिप इरिगेशन के कुछ फ़ायदे हैं, ठीक है, इसके अंदर। तो उसके बाद है weeding. Shallow cultivation at early stage for weed control. जो केला है इसमें शैलो कल्टीवेशन की जाती है, यानी कि उथली गुड़ाई करते हैं पौधे की प्रारंभिक अवस्था के अंदर। Application of diuron at four K G per hectare and simazine at six K G per hectare control grasses and broader broad leaves weeds, then applied after planting. मतलब प्लांटिंग के बाद इसको अगर डालते हैं तो डायूरॉन है जहाँ तो चार किलो पर हेक्टर, जहाँ फिर सीमाजीन छः किलो पर हेक्टर डाल देते हैं। तो इसके अलावा repeated thirty days after planting, उसके बाद तीस दिन बाद फिर प्लांटिंग के फिर इसी चीज़ को रिपीट करते हैं, तो ढंग से आपका वीडिंग वाला प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, उसमें वीडिंग हो जाती है, यानी कि उसमें खरपतवार नहीं रहते।
उसके बाद desuckering, एक अलग से कल्चर प्रैक्टिस से याद रखना। desuckering कई बार डेफिनेशन में पूछी जाती है। desuckering मतलब सकर्स को रिमूव करना। Removal of sucker from banana plant is known as desuckering, ठीक है। Usually two suckers are left per plant while additional are remove just below the ground level. Generally पौधे के साथ में दो सकर्स को छोड़कर, हेल्दी सकर्स को छोड़कर दूसरे जितने भी सकर्स निकलते हैं उनको हटा देते हैं हर पौधे के हिसाब से, ठीक है। हर पौधे के साथ दो सकर्स छोड़ देते हैं। दो सकर्स इसलिए छोड़े जाते हैं कि नेक्स्ट ईयर जो अभी पौधा है उसको काटना होता है सीडोस्टेम को, और जो सकर्स होते हैं वो नए पौधे के रूप में डेवलप हो जाते हैं, उनसे प्रोडक्शन लेते हैं, ठीक है। Desuckering can also be achieved without removing of sucker in the kerosene oil is poured inside the sucker and they died. भाई उसको काट के ज़रूरी नहीं कि उसको काटना ही है कि उसको निकालना पड़ेगा अलग, तो, तो ही desuckering होगी। ऐसा भी करते हैं कई कई बार कि उसमें केरोसिन ऑयल डाल देते हैं उसके अंदर, जो शक्कर होता है जिसको भी अपने को रिमूव करना होता है, ख़त्म करना होता है, उसके अंदर केरोसिन डाल देते हैं। केरोसिन जो होता है, केरोसिन ऑयल, वो उस चीज़ को ख़त्म कर देता है, वो शक्कर को ज़िंदा नहीं छोड़ता, मार देता है। इसके अलावा एक प्रोपिंग, इसमें कल्चर प्रैक्टिस है प्रोपिंग। मैंने पहले ही बताया था प्रोपिंग एक वैरायटी के अंदर जनरली यूज़ होती है। प्रोपिंग वैसे बहुत ज़्यादातर केले की किस्मों में यूज़ होती हैं जो टॉल और सेमी टॉल हैं। It is a method by which support is given to banana bearing plants which is, uh, which, uh, with the help of bamboo crutches, यानी कि upper end is make like a fork, मतलब जो क्लच, क्लचर्स होते हैं यानी कि बैम्बू को आगे से जैसे कोई फोर्क हो वैसा बना लिया जाता है और उससे पौधे को सहारा दिया जाता है बैम्बू की स्टिक से, ठीक है। Protecting them from bending और falling down due to heavy bunch load and from any damage by wind. जितने भी पौधे होते हैं, क्योंकि इतने इतने बड़े बड़े केले के बंच लगे हुए होते हैं लगभग लगभग तीस तीस चालीस चालीस किलो के, तो उस लोड से बचने के लिए भाई पौधा उसके वेट से कहीं, क्योंकि सीडोस्टेम है बहुत ही कच्चा होता है केले का तना, तो नीचे ना गिर जाए, जहाँ हवा ज़्यादा आएगी तो पौधा नीचे ना गिर जाए, उस हर पौधे को सपोर्ट दिया जाता है बैम्बू के क्लचर्स से, मतलब एक फोर्क जैसी स्ट्रक्चर बना दी जाती है जैसे पिक्चर में दिखाई दे रही है, तो पौधे को सपोर्ट देते हैं। इस प्रोसेस को प्रोपिंग कहते हैं। इसके अलावा wrapping, it is covering of bunch with polythene और gunny cloth that protect the fruit from intense heat. मतलब बहुत ज़्यादा रैपिंग होती है, जो फल हैं फलों को किसी भी जहाँ तो पॉलीथीन की थैली से, जहाँ कोई गनी बैग है उससे, क्लोथ से उसको कवर कर दिया जाता है, जिससे कि बाहर की जो गर्मी है, हीट है सूरज की, ठीक है, सीधी जो सूरज की रोशनी पड़ रही है उससे उस पौधे, उस बंच को बचाया जा सके।
इससे एक और प्रोसेस होती है, इससे जो फ्रूट का कलर होता है वो भी इम्प्रूव होता है, फल का कलर इम्प्रूव हो जाता है, मतलब कलर थोड़ा ज़्यादा येलो कलर का हो जाता है फल। नेक्स्ट है denavelling, इसमें एक और प्रोसेस होती है, डेफिनेशन पूछी जाती है, याद रखना, इसलिए मैं इसलिए इन सारों को कवर करता जा रहा हूँ, हर एक जो उसमें कल्चर प्रैक्टिसेस की जाती है। denavelling होता है removal of male bud after completion of female phase is referred as denavelling. Denavelling जो है, denavelling है वो ये कह लो कि जो मेल बर्ड होती है, यानी कि फल के जो बंच होता है, बंच के नीचे से एक मेल बर्ड निकलती रहती है। वैसे तो हर एक लीफ स्कार के साथ में ये खुलता जाता है, बंच आगे बढ़ता जाता है, ठीक है। तो इसके नीचे नीचे जो एक ये कह लो कि जहाँ से वो ग्रोथ कर रहा होता है उस बंच के उस पार्ट को, वहाँ कह दो कि सबसे ज़्यादा मेल होते हैं, उस पार्ट को हटा दिया जाता है। तो इसी प्रोसेस को denavelling कहते हैं, ठीक है, यानी कि मेल बर्ड को हटा देते हैं। मेल बर्ड हटाने के कई कारण हो सकते हैं। एक तो ये है कि this check the movement of photosynthesis into the unwanted skin and promote fruit development, कि भाई इसको हटा देंगे तो जो फ्रूट का डेवलपमेंट है वो ज़्यादा होने लग स्टार्ट हो जाएगा, जल्दी फ्रूट बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा फल। अगर ये लगा रहेगा तो ये बंच ग्रोथ करना करता रहेगा, नीचे की तरफ बढ़ता रहेगा, तो फल ग्रोथ नहीं करेंगे, कम करेंगे। दूसरा हो सकता है कि ये चीज़ कभी कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मॉइस्चर रहता है पौधों के अंदर, केले के अंदर, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये ऐसे एरियाज़ के अंदर जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है वहाँ पे कल्टीवेट होता है, तो ज़्यादा ह्यूमिडिटी के कारण यहाँ से जो बंच होता है वो गलना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि ये जो होता है बहुत ही ज़्यादा फ्लैशी होता है मेल पार्ट, तो वहाँ से पूरा का पूरा जो बंच होता है वो गलना स्टार्ट हो जाता है, ऊपर तक गलना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए इस पार्ट को हटा देते हैं, काट के अलग कर दिया जाता है। जब आपकी फीमेल फेज पूरी हो जाती है, मतलब उसमें पोलिनेशन वाली प्रोसेस पूरी हो चुकी होती है, तब इसको हटा देते हैं काट के, जिससे कि वो साइज़ में इंक्रीज होने लग जाए, फल बड़े होने लग जाएँ। इसके अलावा mattocking की जाती है, एक प्रोसेस और है। After harvesting the pseudostem should be cut leaving a stump of about six zero point six metre height. This practice is called mattocking. Mattocking क्या होती है कि जैसे ही आपने बंच तोड़ लिए, उसके केले वाले लगे हुए, आपका हार्वेस्टिंग पूरी हो गई, उसके बाद जो पुराना तना होता है जिसको सीडोस्टेम कहते हैं, उस तने को काट देते हैं 0.6 मीटर हाइट छोड़कर, एक स्टंप की तरह एक छोटा सा ठूंठ छोड़कर सारे को हटा देते हैं, ठीक है। क्योंकि उस समय मैंने पहले भी कहा था desuckering के अंदर भी जो पुराना होता है एक बार फल लेने के बाद उसको हटा देते हैं, जो नीचे से दो शक्कर छोड़े हैं आपने वो शक्कर अगले साल प्लांटिंग के लिए रैटून क्रॉप के रूप में यूज़ हो जाएंगे, रैटून क्रॉप बन जाएगी आपकी, ठीक है। तो पुराने सीडोस्टेम को हटाना mattocking कहलाता है।
इसके अलावा earthing up during rainy season, this will prevent plant from water logging and also it provide support to the base of the plant. जो रेनी सीजन होता है उसमें क्या करता है कि जो अर्थिंग अप करते हैं, अर्थिंग अप होता है कि मिट्टी चढ़ा देना तने के साथ में, इस तो इससे सपोर्ट मिलती है, पौधा गिरता नहीं है। दूसरा, पानी के सीधे कांटेक्ट में नहीं आता, ठीक है, जिससे तने के अंदर गलने की प्रॉब्लम नहीं रहती, कोई और डिजीज़ अटैक नहीं करती, तो मिट्टी साथ में चढ़ाई जाती है बेस के साथ में। इसके अलावा mulching, mulching reduce the cost of cultivation by reducing number of irrigation. Mulching with banana और शुगर कैन ट्रेस, मल्चिंग भी कर दी जाती है क्योंकि वैसे भी मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो इसको बहुत ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता होती है, तो पानी के इरिगेशन के नंबर को कम करने के लिए, मतलब ज़्यादा सिंचाइयाँ ना करनी पड़े, उसमें मल्चिंग कर देते हैं। जहाँ तो जो शुगर कैन, जहाँ गन्ने के पत्ते होते हैं उनसे, या फिर केले के जो पत्ते बचते हैं सूखे हुए होते हैं उनसे उसकी मल्चिंग कर देते हैं पूरे नीचे नीचे ज़मीन की, ज़मीन को नीचे से कवर कर दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है flowering and fruiting. Inflorescence in banana plant emergence nine to twelve months after planting, लगभग नौ से बारह महीने के अंदर निकलना स्टार्ट हो जाता है जो इन्फ्लोरेसेंस या स्पेडिक्स होता है केले का, ये चीज़, ठीक है। After planting and fruit are ready to harvest after three to four months. इसके निकलने के बाद तीन से चार महीने बाद uh, फल रेडी होते हैं हार्वेस्ट करने के लिए, तोड़ाई के लिए। Usually end of the inflorescence male flower are found. यहाँ पे जो जे वाला भाग है ये मेल फ्लावर होता है। मैंने कहा था कि इसको हटाना कहलाता है denavelling, ठीक है। इस पार्ट को हटा देते हैं जैसे ही फीमेल फेज खत्म होती है, यानी कि पोलिनेशन वाली प्रोसेस खत्म हो जाती है, इसको हटा देते हैं यहाँ से काट के, ठीक। तो एंड में पाया जाता है। The in the formation of inflorescence two types of stimuli act, one of the initiation of flower parts and other is elongation of flower stalk, ठीक है। एक तो कि फ्लावर पार्ट्स इंडक्शन हो रहा होता है, निकल रहे होते हैं, दूसरे साथ साथ फ्लावर स्टॉक लंबा हो रहा होता है। उसी समय एक समय में ही दो काम एक साथ चल रहे होते हैं, ठीक है। इन्फ्लोरेसेंस के अंदर gibberellin like substance act upon growth and elongation of main stem, ठीक है। जो जिब्रेलिन है ग्रोथ रेगुलेटर, वो ग्रोथ और एलोंगेशन, जो ये स्टॉक है इसकी ग्रोथ लंबाई में और इसकी जो फिंगर्स हैं इसको लंबाई में बढ़ा रहा होता है, ये कह लो, ठीक है, ग्रोथ कर रहा होता है और बढ़ा रहा होता है इस चीज़ को। जबकि जो एंथेसिन है act as flowering hormone to produce flower, ठीक है, जो एंथेसिन जैसा हार्मोन है वो फ्लावर प्रोड्यूस कर रहा होता है, जैसे ये चीज़, ठीक है, फ्लावर का एंथ उसमें पोलिनेशन होना, ये सारी की सारी प्रोसेस एंथेसिन उस चीज़ को कंट्रोल कर रहा होता है। This is known as dual factor hypothesis, मतलब दो काम एक साथ हो रहे होते हैं, एक तो एलोंगेशन हो रहा होता है, एक side flower, flowering hormone flower produce कर रहा होता है, दो प्रोसेस एक साथ, ठीक है। इलोंगेशन होना बंच का, दूसरा फ्लावर बनना, ये दोनों के दोनों चीज़ dual factor hypothesis कहलाती है। और कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि dual factor hypothesis क्या है। केले के अंदर दो प्रोसेस साथ साथ चल रही होती हैं जब इनफ्लोरेसेंस के अंदर, एक तो जिब्रेलिन कंट्रोल कर रहा होता है, एक इसे एंथेसिन कंट्रोल कर रहा होता है। जिब्रेलिन उसके जो बंच को इलोंगेशन और उसकी ग्रोथ को कर रहा होता है, बढ़ा रहा होता है जो बंच है उसकी। साथ में एक और जो एंथेसिन है वो फ्लोवरिंग हार्मोन है जो कि फ्लावर प्रोड्यूस कर रहा होता है, ठीक है। दोनों प्रोसेस साथ साथ चल रही होती हैं, इसीलिए इसको dual factor hypothesis कहा जाता है। आगे समझ में? तो नेक्स्ट है harvesting. Fruit are harvested when they are green and fully mature. फलों को तब तोड़ा जाता है जब वो हरे रंग के होते हैं और पूरी तरह से मैच्योर हो चुके होते हैं, ऐसे दो नंबर और एक नंबर जैसे, ठीक है। The colour of the fruit change from deep green to lighter green, और फलों का जो कलर होता है वो गहरे से आ, हल्का आ, गहरा हो जाता है। हल पहले बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन होता है, फिर उससे हल्का सा ग्रीन रह जाता है, जहाँ कह लो कि हल्की सी उसमें येलोइश कलर आना स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा shedding of flower ends of the fruits with slight slightest touch of the hand, मतलब जो इसके इन ये फ्लावर चिपके हुए रहते हैं ऊपर की साइड, ठीक है, ये हल्के से हाथ लगाने से टूट जाते हैं तब। या फिर the angle of angles और ridges of the fruit become less prominent और दे बिकम राउंड, यानी कि ये देखो यहाँ खांचे सी दिखाई दे रही है ना आपको, जब केला छोटा होता है, कच्चा होता है, उस समय इसमें जो कोन्स होते हैं, जहाँ कह लो कि इसकी जो शेप होती है कुछ ऐसी होती है, ये किनारे से आपको ज़्यादा दिखाई देंगे जब कच्चा होगा, और जैसे ही वो तोड़ने लायक हो जाएगा, ठीक है, तब ये बिल्कुल राउंड शेप ले लेगा, इसमें ये किनारे आपको कम दिखाई देंगे, ठीक है, ये थोड़ा गोल थोड़ा गोल शेप ले लेगा कुछ ऐसा। धीरे धीरे ये किनारे बिल्कुल ख़त्म होते जाएंगे जैसे जैसे ये पकता जाएगा, ठीक। तो उस समय देखना चाहिए कि जब आप हार्वेस्ट करते हो तो उसमें एक तो उसमें फ्लावर्स हैं वो हाथ से हल्के से हाथ से टूट जाएं, उसका कलर चेंज हो जाए, ठीक है, और जो ऊपर वाली पत्तियां हैं पौधे की वो top of leaf start drying, ठीक है, पत्ते की जो पौधे की होती हैं वो भी आ, सूखना स्टार्ट हो जाएं।
तब उसको हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। यील्ड ड्वार्फ वैरायटीज से लगभग 300 टू 400 क्विंटल पर हेक्टर उपज मिल जाती है और टॉल वैरायटीज से 150 टू 200 क्विंटल पर हेक्टर, जो लंबी किस्में हैं उनसे लगभग 150 से 200 क्विंटल पर हेक्टर उपज मिलती है। Thank you.